हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. तो बहुत सारे लोगों का नीचे कमेंट सेक्शन पे सवाल होता है कि मैम क्या आप पर्सनल सेशन लेते हैं? यस ऑफ कोर्स, मैं पर्सनल सेशन लेती हूँ और पर्सनल सेशन में टैरो, एस्ट्रोलॉजी, काउंसलिंग, रेमेडीज़ सभी चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं। और one on one session book करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के एंड में मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएंगी। आपने उस नंबर पे सिर्फ व्हाट्सएप करना है और आपको डिटेल्स मिल जाएंगी और डिटेल्स को फॉलो करके आप one on one session book कर सकते हैं। तो ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. और इस रीडिंग में आप जानेंगे कि खासकर November मंथ में आपकी लव लाइफ से रिलेटेड चीज़ें कैसी रहेंगी, आपके Partner की क्या एनर्जीज़ होंगी, आपकी क्या एनर्जीज़ होंगी, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप November मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए जी November मंथ की रीडिंग शुरू करते हैं। चलिए स्कॉर्पियोज, आप लोगों के लिए देखें कि November 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली November मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है क्रॉस। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर November स्टार्टिंग में खासकर अपनी लव लाइफ को लेकर आप थोड़ा सा परेशान होते हुए दिख रहे हैं। देखिए यहाँ पर हम खास आपकी लव लाइफ की बात कर रहे हैं और क्रॉस का कार्ड भी कहीं फिर से मैं कहूँगी परेशानी, बर्डन, स्ट्रेस, लव लाइफ से रिलेटेड रहने की ज़्यादा बात करता है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो कुछ के लिए ये हो सकता है कि पर्सनल लाइफ में या प्रोफेशनल लाइफ में कोई चीज़ आपको बॉदर कर रही है जिसकी वजह से आपकी लव लाइफ पे असर पड़ रहा है एंड इसीलिए या फिर अदरवाइज भी कहीं आप ज़्यादा सोचते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए ये कार्ड ओवर थिंकिंग की बात नहीं करता है, बट येस ये कार्ड कहता है कि एक सोच चल रही है। जैसे होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि हम क्या डायरेक्शन लें, हमें क्या एक्शन लेना चाहिए, क्या इनिशिएटिव लेना चाहिए, क्या हमारी चॉइसेस होनी चाहिए, तो उन्हीं सब चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं। और इन द प्रोसेस हो सकता है पीछे मुड़कर देख रहे हों कि लव लाइफ में चीज़ें कैसी रहीं, क्या आपने करा जिससे कि Partner की तरफ से आपको पॉजिटिव रिस्पांस मिला, क्या आपने किया जिससे कि वो थोड़े नाराज़ हुए, और इन्हीं सब चीज़ों के का ख्याल रखते हुए आप डिसीजन और चॉइस लेना चाह रहे हैं। देखिए मिड November कहीं बेहतर जाता हुआ दिख रहा है। हालांकि देखिए ये बहुत जनरल रीडिंग होती है तो बहुत स्पेसिफिकली टाइम के बारे में मैं नहीं कह सकती हूँ, बट November में कोई ऐसा पीरियड हो सकता है जहाँ पे प्रेशर है, टेंशन है। कार्ड्स के हिसाब से स्टार्टिंग ज़्यादा एक प्रेशर वाली रहती हुई दिख रही है। अब देखिए इस चीज़ को भी सुन के आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ November मंथ की रीडिंग है। और November में भी कुछ पीरियड ऐसा रहता हुआ दिख रहा है जहाँ पे आप थोड़ा सा एक प्रेशर महसूस कर रहे हैं।
एंड कुछ पीरियड ऐसा रहेगा, कार्ड्स के हिसाब से मिड नवंबर है, लेकिन सबके लिए पीरियड डिफर कर सकता है, जहां पे आप बहुत कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं चीज़ों को लेकर, सिचुएशन को लेकर, सर्कमस्टांसेस को लेकर, Partner को लेकर, खुद को लेकर। और क्लोवर का कार्ड कहता है आपको ऐसे लग सकता है कि लक आपको फेवर कर रहा है, चीज़ें उस डायरेक्शन में जा रही हैं जिस डायरेक्शन में आप चाहते हैं। लेकिन क्लोवर बहुत ही एक छोटे समय के लिए हैप्पी या फिर हैप्पीनेस या फिर एक you know luck के फेवर करने वाली फीलिंग रहने की बात करता है। लेकिन जो भी हो, मैजिशियन का कार्ड कहता है या तो आप थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस है और आप काफ़ी एक्शन इनिशिएटिव्स भी लेते हुए दिख रहे हैं जो भी आप चाहते हैं उसके लिए। मतलब कोई एक पीरियड नवंबर में रह सकता है, खासकर मिड नवंबर कार्ड्स के हिसाब से, जहां पर आप बैठ के देखना नहीं चाह रहे हैं चीज़ों को, आप जो भी चाहते हैं उसके लिए आगे बढ़ के एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं और चीज़ों को लेकर बहुत श्योर भी होता होते हुए दिख रहे हैं। फिर से कहूँगी थोड़े से मैनिपुलेटिव भी होते हुए दिख रहे हैं। एंड एंड नवंबर के लिए कहीं इमोशनली लो फील कर रहे हैं। अब देखिए रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन अगर मैं कार्ड्स के हिसाब से देखूं, स्टार्टिंग में हो सकता है आपने कोई डिसीजन लिया, चॉइस लिया, या फिर कंफ्यूज हो रहे थे, मिड नवंबर में बड़े श्योर हो गए, नहीं भाई यही ठीक डिसीजन है, ऐसे ही करना चाहिए। आपने उसके बेसिस पे कुछ एक्शन इनिशिएटिव्स भी लिए, हो सकता है आपको रिजल्ट नहीं मिला, वो एक रिस्पॉन्स Partner की तरफ से नहीं मिला, या सिचुएशन सर्कमस्टांसेस ने आपको फेवर नहीं किया, आप थोड़ा सा इमोशनली लो फील करने लगे। एंड डीपर लेवल के लिए यहाँ पे सेल्फ Love का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। या तो इन द प्रोसेस आपको ऐसा लगा कि भाई आप ना अपने सेल्फ को नहीं प्रायोरिटाइज कर रहे हैं, कहीं सेल्फ Love करने की ज़रूरत है, या फिर you know आप सेल्फ Love प्रैक्टिस कर रहे हैं। फिर से कहूँगी जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि बहुत बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं। फिर से जनरल रीडिंग है तो सब स्कॉर्पियोज के Partner के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपको लेकर, इस Relationship को लेकर बहुत कंफ्यूज हो रहे हैं, उनको समझ में नहीं आ रहा कि भाई जो भी सिचुएशन है नवंबर स्टार्टिंग में, क्योंकि यहाँ पर हम नवंबर की ही रीडिंग कर रहे हैं या नवंबर मंथ के लिए ही देख रहे हैं, इस सिचुएशन में उनको क्या करना चाहिए, या फिर जो भी वो करना चाह रहे हैं कर नहीं पा रहे हैं, रिस्ट्रिक्शंस हैं। अब देखिए कई बारी घर वालों की तरफ से रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, कई बारी सोसाइटी समाज की तरफ से रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, कई बारी रिलीजन डिफरेंट होता है तो रिलीजन की तरफ से you know restrictions होती हैं। तो कुछ रिस्ट्रिक्शंस, कुछ लिमिटेशंस महसूस कर रहे हैं।
एंड uh, कुछ के लिए हो सकता है कि भाई आप ही का बिलीफ सिस्टम है, आप ही का थॉट प्रोसेस है जिसकी वजह से बंधा हुआ, जिसकी वजह से लिमिटेशंस महसूस कर रहे हैं। और नीचे सेज का कार्ड कहता है कि एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड उनका रहता हुआ दिख रहा है, जिसकी अवेयरनेस उनको है, यानी कि एक रियलाइजेशन है कि जो भी चीज़ को लेकर परेशान वो हो रहे हैं उन नेगेटिव थॉट प्रोसेस की वजह से है और कहीं एक क्लींजिंग you know कराना चाह रहे हैं। उनको लग रहा है कि भाई कुछ तो मैं करूं। सेज देखिए अब ये भी कहता है कि हो सकता है कोई you know ritual कर रहे हैं या फिर कोई पूजा कर रहे हैं या जैसे बोलते हैं ना स्पेल कर रहे हैं, तो कोई चीज़ कर रहे हैं इस एनर्जी को क्लीन करने के लिए। सिंपली कुछ के लिए हो सकता है प्रेयर कर रहे हैं ज़्यादा इस टाइम पे, या किसी भी स्पिरिचुअल रिलीजियस एक्टिविटीज़ में खुद को इन्वॉल्व कर रहे हैं। एंड मिड नवंबर के लिए आपके Partner भी कहीं क्रॉस रोड्स पे पाए हुए दिख रहे हैं, जहाँ पे उनको भी फ्यूचर में क्या डिसीजन लेना चाहिए, क्या चॉइस लेनी चाहिए, उसके बारे में वो सोच रहे हैं और कहीं चीज़ों को लेकर उतनी श्योर नहीं होते हुए दिख रहे हैं। कहीं बहुत एक ना मिड नवंबर में आप उनकी तरफ से मिस्टीरियस सी एनर्जीज पा सकते हैं, जहाँ पे आपको भी नहीं समझ में आएगा कि क्या उनके मन में चल रहा है। या फिर ये भी हो सकता है कि स्कॉर्पियोज आपके Partner आपके लिए ऐसा सोच रहे हैं कि भाई समझ में नहीं आ रहा कि आपके मन में क्या चल रहा है। हालांकि देखिए उनकी ज़्यादा मिस्टीरियस वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि आपके लिए मैजिशियन का कार्ड कहता है कि आप एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, बट यस आप डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर सकते हैं और ये चीज़ आपके Partner को थोड़ा सा एक मिस्टीरियस वाली एनर्जीज फील करा सकती है। तो या तो देखिए आपके Partner की मिस्टीरियस एनर्जीज हो रही हैं, जहाँ पे उनके मन में क्या चल रहा है वो क्लियरली ना तो बता रहे हैं ना आपसे शेयर कर रहे हैं, या आपके Partner को आपकी मिस्टीरियस एनर्जीज दिख रही हैं। जो भी हो, कहीं एंड नवंबर के लिए नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है थोड़े से डरे हुए हैं, थोड़े से एक किसी चीज़ को लेकर हर्ट भी महसूस कर रहे हैं और थोड़ा सा थका हुआ भी महसूस कर रहे हैं। हो सकता है कि उनको एंड नवंबर में ऐसा लगे कि भाई उन्होंने बहुत इनिशिएटिव्स लिए, एक्शन लिए, या फिर जो भी वो चाहते थे उस डायरेक्शन में उनको एक पॉजिटिव आउटकम नहीं मिल रहा है और कहीं गिव अप करना चाह रहे हैं। गिव अप वाली एनर्जीज उनकी रहती हुई दिख रही हैं। डीपर लेवल के लिए डाइस का कार्ड कहता है मन ही मन उनको ऐसा लग सकता है कि भाई इस Relationship में अगर आगे बढ़ना है ना तो रिस्क लेने पड़ेंगे, चांस लेने पड़ेंगे, ये इतनी आसान डगर नहीं है। तो थोड़ा सा तो कॉम्प्लिकेशंस रहेंगी और ये कॉम्प्लिकेशंस को फेस करने के लिए कहीं नवंबर मंथ में ही मुझे दिख रहा है कि वो तैयार नहीं है, मेंटली प्रिपेयर्ड नहीं है और इसीलिए हो सकता है कि थोड़ा सा विड्रॉ भी करें। कुछ तो देखिए रिस्ट्रिक्शंस हैं उनके लाइफ में, कुछ मुझे लग रहा है कि वो भी श्योर नहीं है, थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं, थोड़ा सा बैक सीट ले रहे हैं, थोड़े से डरे हुए हैं, बहुत बोल्डली, बहुत करेजियसली आपके लिए इस Relationship के लिए स्टैंड्स नहीं ले रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं या फिर नहीं लेना चाह रहे हैं। In another words risk chance नहीं लेना चाह रहे हैं। एंड अब देखते हैं कि नवंबर मंथ में क्या रहेगा। तो देखिए नवंबर स्टार्टिंग में यहाँ पर फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि आप लोगों की इतनी बातचीत नहीं हो रही है, आप लोग इतना नहीं कनेक्ट कर रहे हैं। इनफैक्ट देखिए फिर से कहूँगी जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सब स्कॉर्पियोज और उनके Partner के लिए डिफर करेगा। यहाँ पर मैं ये भी कह सकती हूँ कि जितनी आपकी बातचीत होती है नॉर्मली उतनी बातचीत नहीं हो रही है। और कुछ के लिए लिटरली हो सकता है स्कॉर्पियोज या तो आप अपने Partner को ब्लॉक कर रहे हैं सोशल मीडिया पे या फिर आपके Partner आपको सोशल मीडिया पे ब्लॉक कर रहे हैं। अगेन देखिए ये सबके लिए नहीं एप्लीकेबल होगा, बहुत सारे लोग देख रहे हैं, पॉसिबल नहीं है कि हर Scorpio अपने Partner को ब्लॉक कर दें या उनके Partner आपको ब्लॉक कर दें। ये देखिए कार्ड रिजेक्शन की बात करता है, अपनी चीज़ों में नहीं इंक्लूड करने की बात करता है, एक दरवाज़ा बंद करने की बात करता है और ये सब के लिए डिफरेंट लेवल्स पे होगा, डिफरेंट सिचुएशन सर्कमस्टांसेस रहेंगे। जैसे कि अभी मैंने बताया कुछ के लिए, फिर से रिपीट कर रही हूँ, कुछ के लिए हो सकता है कि आप उनको ब्लॉक कर रहे हैं, वो आपको ब्लॉक कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप उनको इतना ज़्यादा इंक्लूड नहीं कर रहे हैं अपनी एक्टिविटीज़ में। कुछ के लिए हो सकता है आपको लग रहा है कि वो आपको इंक्लूड नहीं कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी भी रीज़न की वजह से उतनी बातचीत नहीं हो रही है। तो देखिए बहुत सारे सिनेरियोज मैंने आपको दिए हैं, कुछ भी हो सकता है, इसके अलावा भी कुछ हो सकता है। एंड ये जो एक दरवाज़ा बंद हो रहा है या फिर you know उसके जैसी कोई चीज़ हो रही है, उसके लिए सब स्कॉर्पियोज और उनके Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन शील्ड का कार्ड कहता है शायद स्कॉर्पियोज आपको या आपके Partner को लग रहा है कि हर्ट ना हो जाएं, कहीं खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए, इस Relationship को प्रोटेक्ट करने के लिए एक दूरी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक ज़्यादा बना रहे हैं। मिड नवंबर के लिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है शायद किसी लेवल पे एक दूसरे का इंतज़ार रह रहा है। तो बहुत क्लियरली हमने देखा कि नवंबर स्टार्टिंग में उतनी बातचीत नहीं हो रही है और मिड नवंबर के लिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि शायद इंतज़ार कर रहे हैं। पहले कौन, जैसे एक कहावत, कहावत I don't know है, कहते हैं ना पहले आप पहले आप, तो पहले आप पहले आप में चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कब बात करें उसके लिए सही समय का इंतज़ार कर रहे हैं। तो देखिए इन अनदर वर्ड्स ये इंतज़ार सब स्कॉर्पियोज और उनके Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि एक दूसरे का इंतज़ार कर रहे हैं, एक दूसरे की तरफ से पहल होने का इंतज़ार कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप दोनों मिल के ही you know सही समय का इंतज़ार कर रहे हैं कि कब इस चीज़ को, इस Relationship को आगे बढ़ाएं। डीपर लेवल के लिए रिंग का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। सबसे पहली चीज़ रिंग हम सब जानते हैं एंगेजमेंट को रिप्रेजेंट करती है, तो या तो एक दूसरे के साथ कमिटमेंट आप देना चाह रहे हैं, एक दूसरे को कमिटमेंट देना चाह रहे हैं, या फिर इससे रिलेटेड सोच चल रही है। और कहीं देखिए अगेन मैं कहूँगी कमिटमेंट, एंगेजमेंट, एक दूसरे के साथ पॉजिटिव सेंस में बंधने के बारे में आप दोनों सोच रहे हैं और हो सकता है कि क्या समी-, सही समय हो, इसी का ही इंतज़ार कर रहे हैं। और रिंग कहीं चीज़ों के राउंड एंड राउंड भी होने की बात करती है, यानी कि you know गोल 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 भी चीज़ों के होने की बात करती है, जहाँ पर चीज़ें आगे ही नहीं बढ़ रही हैं, थोड़ा सा एफर्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं और फिर पाते हैं कि पीछे आ गए हैं। तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है चीज़ें राउंड एंड राउंड एक ही जगह पे घूम रही हैं, आप कोशिश कर रहे हैं लेकिन आगे नहीं जा रही हैं। जो भी हो, कहीं एंड November के लिए माइस का कार्ड कहता है कि कोई चीज़ थोड़ा सा बॉदर कर सकती है, कहीं किसी चीज़ की फ़िक्र हो सकती है, क्योंकि देखिए माइस के ऊपर टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो फिर से कहूँगी लॉन्ग टर्म कमिटमेंट, शादी, या फिर अगर आप लोग एक दूसरे के साथ एंगेजमेंट या अगेन कहूँगी शादी की बात सोच रहे हैं तो उससे रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज रह सकते हैं, छोटे-मोटे मसले रह सकते हैं। फैमिलीज़ की तरफ से भी इश्यूज रह सकते हैं, यानी कि आपकी फैमिली की इन्वॉल्वमेंट है या फिर इंटरफेरेंस है जिसकी वजह से इश्यूज़ हैं, या फिर आपके Partner की फैमिली की इंटरफेरेंस है या इन्वॉल्वमेंट है उसकी वजह से इश्यूज़ हैं, या आप दोनों ही लॉन्ग टर्म कमिटमेंट के बारे में सोच रहे हैं और उससे रिलेटेड इश्यूज़ हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड अगेन कोई चीज़ थोड़ा सा आपको एक you know negative thinking में कह सकती हूँ दे सकती है, या फिर स्ट्रेस टेंशन दे सकती है। अब इस चीज़ को सुन के परेशान ना हो, क्योंकि देखिए ये जो टेंशन, ये जो फिक्र होती है, ये हमारे जीवन का हिस्सा है, इसको हम हटा ही नहीं सकते। हम कुछ भी करें लाइफ में हमेशा खुशी-खुशी हो, ये पॉसिबल नहीं है। तो कैसे इस फिक्र को कम कर सकते हैं? इस रीडिंग में बहुत सारी चीज़ें अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको मिलेंगी जो आपको गाइडेंस दे रही हैं, जो आपको एडवाइस दे रही हैं, और अगर आप उन चीज़ों को फॉलो करेंगे तो आप November मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर पाएंगे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए रीडिंग, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो ज़रूर मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं।